जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का gen Z learning guru ji platform में। तो दोस्तों हम लोग डेली यहाँ पे लगातार bihar police से रिलेटेड लगातार प्रश्नों को कर रहे हैं। तो आज की जो आप देख सकते हैं Practice Set 21 है, इसी में हम लोग आज जो Practice Set है इसमें 791 के बाद प्रश्न करने वाले हैं आज की Practice Set में। पीछे के लेक्चर अगर नहीं देखें तो पीछे के लेक्चर प्ले लिस्ट में उपलब्ध है, उसे जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें 790 तक हम लोग bihar police से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्नों को कर चुके हैं। ओके, तो आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है और दोस्तों आप लोग से जरूर एक निवेदन करूंगा कि आप लोग इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कर दीजिएगा, लाइक comment जरूर कर दीजिएगा। और देखिए 791 जो प्रश्न दोस्तों का रहे यहाँ पे कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, जिसको राज्य हड़प नीति कहा जाता है, यह किसके द्वारा आरंभ किया गया था, शुरू किया गया था? तो लॉर्ड डलहौजी के द्वारा शुरू किया गया था इसको, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को। ओके, तो डी विकल्प यहाँ पे दोस्तों सही हो रहा है। अगर 792 प्रश्न की बात करें तो गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ पे दिए थे? गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ पे दिए थे? तो यहाँ पे देखें तो बी विकल्प सही होगा, सारनाथ में दिए थे। कहाँ पे दिए थे दोस्तों? तो गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिए थे। अगला प्रश्न देखिए 793। 793 प्रश्न है कि ग्रीक राज, राजदूत मेघास्थनीज किसके दरबार में रुका था? अच्छा सा ये भी प्रश्न है। तो देखिए तो किसके दरबार में रुका था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रुका था। कौन रुका था? तो जो ग्रीक राजदूत था मेघास्थनीज, ये चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रुका था। ओके, और मेघास्थनीज के द्वारा एक पुस्त-, एक पुस्तक को लिखा गया है जिसका नाम है इंडिका, इसे जरूर ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न आते हैं 794। 794 प्रश्न है कि सन 1211 में कुतुबुद्दीन ऐबक के पश्चात दिल्ली का सुल्तान कौन बना था? तो दिल्ली का सुल्तान जो सन 1211 में बना था वह बना था इल्तुतमिश। यहाँ पे जो देखे तो डी विकल्प जो है यह सही हो रहा है। कौन बना था दोस्तों? तो इल्तुतमिश बना था। जरूर ध्यान में रखिएगा, माइंड में ऐसे प्रश्नों को आप लोग जरूर रखिएगा क्योंकि आप लोग को धांसू प्रश्न करा रहे हैं। अगर बात करें 795 प्रश्न की बात तो यहाँ पे देखिए ब्लैंक्स दिया गया और बोला गया है यहाँ पे कि नाइटिंगल ऑफ इंडिया ये किसको कहा जाता है? नाइटिंगल ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है? तो सरोजिनी नायडू को कहा जाता है। देखें तो यहाँ पे सी विकल्प बिल्कुल अच्छे तरीका से सही हो रहा है और आप लोग ध्यान में इस प्रश्न को रखिएगा कि नाइटिंगल ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, तो nightingale of India Sarojini Naidu को कहा जाता है। क्लियर। अगला प्रश्न देखिए 796 प्रश्न है कि वर्साय की संधि ने समाप्त किया था। वर्साय की संधि ने समाप्त किया था, बहुत अच्छा सा प्रश्न है। तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद वर्साय की संधि कब समाप्त हुआ था दोस्तों? तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद इसे समाप्त किया गया था। ओके, अगले प्रश्न को देखते हैं 797 नंबर प्रश्न को। यहाँ पे देखिए तो 797 प्रश्न है कि इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह के द्वारा दिया गया था। यहाँ पे जो ए विकल्प देखने को मिल रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद किसका नारा हो जाएगा? तो भगत सिंह का हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए सात सौ अंठानवे प्रश्न। सात सौ अंठानवे प्रश्न है कि लोकटक झील किस प्रांत में स्थित है? लोकटक झील किस प्रांत में स्थित है? तो बात करें यहाँ पे दोस्तों बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, मणिपुर में स्थित है। लोकटक झील कहाँ पे स्थित है? तो मणिपुर में स्थित है। ओके, और ये जो मणिपुर राज्य है इसमें कहाँ पे स्थित है? तो मोइरांग एक जगह का नाम है, मणिपुर में एक जगह है मोइरांग। ओके, यहीं पे जो है ये जो लोकटक झील है यहीं पे स्थित है। ठीक है, अगले प्रश्न को देखिए सात सौ निन्यानवे। सात सौ निन्यानवे प्रश्न है कि भारतीय सेना अकादमी कहाँ पे स्थित है? तो भारतीय सेना अकादमी कहाँ पे स्थित हो जाएगा दोस्तों? तो देहरादून हो जाएगा। देखें तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो रहा है और ध्यान में रखिएगा प्रश्न बहुत अच्छा सा है। भारतीय सेना अकादमी कहाँ पे स्थित हो जाएगा? तो देहरादून में हो जाएगा। अगर देखिए आज की क्लास में हम लोग देखिए 800 प्रश्न तक पहुंच चुके हैं। तो मुगल शासक जहरुद्दीन मोहम्मद किस नाम से विख्यात थे? बहुत अच्छा सा प्रश्न है। तो ये किस नाम से विख्यात थे? तो बाबर के नाम से विख्यात थे, जरूर याद करिएगा। ये मुगल के शासक थे जहरुद्दीन मोहम्मद, जहरुद्दीन मोहम्मद बाबर के नाम से विख्यात थे, प्रचलित थे। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं आठ सौ एक नंबर प्रश्न। आठ सौ एक प्रश्न है कि संयुक्त प्राणीग्राही, संयुक्ता प्राणीग्राही किस भारतीय शास्त्रीय नृत्य की अग्रणी का प्रतीक है? ये बहुत अच्छा सा प्रश्न है, बहुत इसे हम देखिए टिक कर दे रहे हैं, बहुत सुंदर सा ये प्रश्न है। तो ओडिसी जरूर याद करिएगा, ओडिसी, ओडिसी किसका प्रतीक है? तो ओडिसी का प्रतीक है। ओके, अगला प्रश्न देखिए आठ सौ दो प्रश्न। आठ सौ दो प्रश्न है कि केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान केंद्र कहाँ पे स्थित है? तो केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान केंद्र चेन्नई शहर में स्थित हो जाएगा। देखें तो बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। चेन्नई शहर में कौन सा स्थित है? तो कौन सा अनुसंधान है? तो चमड़ा अनुसंधान क्षेत्र है। अगला प्रश्न देखते हैं आठ सौ तीन प्रश्न है कि भारत का राष्ट्रीय पंछी कौन सा है? ये तो बहुत सरल सा प्रश्न आ गया, मोर जरूर पता होगा आप लोग का, भारत का राष्ट्रीय पंछी है। अगर बात करें आठ सौ चार नंबर प्रश्न को देखिए, यहाँ पे दोस्तों अच्छे तरीका से कर देते हैं स्लाइड को। आठ सौ चार प्रश्न है कि पुलकेशिन राजवंश किस राज्य के थे? पुलकेशिन राजवंश किस राज्य के थे? तो बात करें यहाँ पे चालुक्य राजवंश के थे। यहाँ पे बी विकल्प जो हो रहा है दोस्तों ये बिल्कुल सही हो रहा है, क्योंकि पुलकेशिन प्रथम और पुलकेशिन द्वितीय चालुक्य वंश के प्रता एक कहें प्रमुख शासक माने जाते थे। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आठ सौ पांच नंबर प्रश्न। आठ सौ पांच प्रश्न है कि रोहिंटन बारिया, रोहिंटन बारिया जो है ये किस ट्रॉफी का संबंध है, मतलब इस किस ट्रॉफी से संबंधित है? तो ये क्रिकेट से संबंधित हो जाएगा। सी विकल्प दोस्तों जो हो रहा है ये बिल्कुल सही है। किससे रिलेटेड है? तो रो, रोहिंटन बारिया जो ट्रॉफी है भारत में खेले जाने वाला एक अंतर विश्वविद्यालय क्रिकेट प्रतियोगिता है जिसे हम रोहिंटन बारिया के नाम से जानते हैं। ये क्रिकेट से रिलेटेड है जो भारत में खेला जाता है। ठीक है, आठ सौ छह प्रश्न है कि सोलह दिसंबर उन्नीस सोलह दिसंबर यहाँ पे माफ कीजिएगा 16 दिसंबर नहीं है दोस्तों, दिसंबर 23 को, दिसंबर 23 को सूर्य के डैश, यहाँ पे सूर्य के डैश होना चाहिए, यहाँ पे खाली स्थान है, सूर्य के डैश ठीक ऊपर हो जाता है और इसके उत्तरी शीतोष्ण शीतोष्ण कटिबंध में शीत ऋतु होती है। तो बात करें यहाँ पे जो मकर रेखा होता है यही ऊपर हो जाता है, जिससे उत्तरी भागों में शीतोष्ण कटिबंध से शीत ऋतु पड़ती रहती है। तो सी विकल्प सही हो रहा है। अगर बात करें 807 प्रश्न पे कि संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी, तो संविधान सभा के उद्घाटन की जो अधिवेशन की अध्यक्षता किया गया था सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? तो सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा किया गया था। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। 808 प्रश्न है कि विजयनगर साम्राज्य के खंडहर किस नदी पर स्थित है? विजयनगर जो साम्राज्य है ये इसका खंडहर किस नदी पर स्थित है? तो बात करें यहाँ पे जो तुंगभद्रा नदी हो रहा है दोस्तों, ये बिल्कुल सही हो रहा है। यही जो विजयनगर है ये तुंगभद्रा नदी के पर स्थित है, ठीक है। 809 प्रश्न देखिए, 809 प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस देश को सुरक्षा परिषद में निषेधाधिकार, जिसको पावर नहीं मिला है, निषेधाधिकार का मतलब जिसके पास पावर नहीं है वह कौन सा देश है, उस देश का क्या नाम है? तो उस देश का नाम कनाडा हो जाएगा। ए विकल्प यहाँ पे देखें तो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही रहा है? तो ए विकल्प यहाँ पे सही होगा, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र संघ के अनुसार जो इसकी सुरक्षा में जो निषेधाकार है इसमें यह सही शामिल जो है कनाडा देश नहीं है। अब आप लोग को ध्यान से बता देते हैं कि जो पांच अस्थायी जो सदस्य हैं राष्ट्र के कौन कौन से हो जाएंगे, तो जरूर आप लोग ध्यान पर रखिएगा कौन कौन से देश हो जाएंगे। तो पहला संयुक्त राष्ट्र अमेरिका हो जाएगा, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, ये देखिए यूके हो जाएगा, ओके। इसके बाद रूस हो जाएगा, रूस इसमें नहीं है, ये दूसरे नंबर पर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें तो इंग्लैंड हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, फ्रांस हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, और एक चीन हो जाएगा। तो आप लोग को पांच बता दिए जो देश हैं, इसे जरूर ध्यान में रखिएगा। 810 प्रश्न को देखिए, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य भारत में एशियाई शेर का घर है? किसका घर है? तो एशियाई शेर का घर है। बहुत सुंदर सा प्रश्न है। तो गिन वन राष्ट्रीय उद्यान, गिन गिर वन राष्ट्रीय पार्क, ठीक है। तो ये विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। अगर बात करें 811 प्रश्नों को दोस्तों कि राज्यसभा के सदस्यों का जो कार्यकाल होता है कितने वर्षों का होता है, तो राज्यसभा के जो सदस्यों का कार्यकाल होता है वह छह वर्षों का होता है। कितना साल का होता है? तो छह साल का होता है। 812 प्रश्न की बात करें तो माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ पुस्तक के लेखक कौन है? तो माई जो एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ है इसके लेखक महात्मा गांधी हो जाएंगे। डी विकल्प यहाँ पे सही होगा। तेईस प्रश्न देखिए, 813 प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन मेघालय में स्थित है? कौन मेघालय में स्थित है? तो यहाँ पे जो जयंतिया हिल्स दिखाई दे रहा है ऑप्शन में बी ऑप्शन, ये बिल्कुल सही हो रहा है क्योंकि जयंतिया हिल्स जो हो जाएगा ये मेघालय शहर में स्थित है, ठीक है।
अगर बात करें 814 प्रश्न में कि भागड़ा जो है किस राज्य का सर्वप्रिय लोक नृत्य माना जाता है, बहुत अच्छा सा प्रश्न है। भागड़ा, भागड़ा पांजे, भागड़ा पांजे, तो पंजाब हो जाएगा। डी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो रहा है, भांगड़ा पांजे, मतलब यहाँ पे भागड़ा से पांजे आ रहा है तो मतलब पंजाब जो हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। इस तरह ऑप्शन आप लोग पकड़ सकते हैं। 815 प्रश्न देखिए कह रहा है कि गुल ए नगमा, गुल ए नगमा के लेखक कौन हैं? तो गुल ए नगमा के लेखक रघुपति सहाय फिराक हो जाएंगे। रघुपति राघव राजा राम, यह है ना गाना, तो रघुपति सहाय फिराक हो जाएंगे गुल ए नामा के लेखक। ओके, 816 प्रश्न है दोस्तों कि भाषाई आधार पर राज्यों के निर्माण के लिए बने प्रथम राज्य पुनर्गठन आयोग का चेयरमैन कौन थे? पहली बार हुआ था। तो यहाँ पे बात करें सैयद फजल अली थे। कौन थे दोस्तों? तो सैयद फजल अली थे। राज्य का जब पुनर्गठन आयोग हुआ था तो उस समय इसके चेयरमैन सैयद फजल अली थे। 817 नंबर देखिए प्रश्न जो है, 1 नवंबर 1956 को गठित होने के पश्चात आंध्र प्रदेश जो था उस समय उसके राज्यपाल कौन थे आंध्र प्रदेश के? तो बात करें सी एम त्रिवेदी थे। कौन थे दोस्तों? तो सी एम त्रिवेदी थे। अगला प्रश्न देखिए 818, 818 प्रश्न है कि भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने का अधिकार किस अधिनियम द्वारा प्रदान किया जाता है? तो भारतीय परिषद अधिनियम 1861, भारतीय परिषद अधिनियम 1861 के अनुसार जो गवर्नर जनरल होते हैं उनको अध्यादेश जारी करने का अधिकार जो है एकदम फ्री होता है। ठीक है, अगर बात करें 819 प्रश्न पे कि इनका यहाँ पे होना चाहिए क्या चाहिए, इनका जो दक्षिण अमेरिका के मूल निवासी थे ये यूरोपीय द्वारा मारे गए थे। ठीक है, ये पूरी तरह से खत्म हो गए थे, मिट गए थे। तो इनकी समृद्धि जो सभ्यता है अवशेष पाए जाते थे। कहाँ पे इनके अवशेषों को दफनाया गया था, अवशेष मिला था? तो यहाँ पे बात करें मच्चू पिचू में, मच्चू पिचू में, मच्चू पिचू में मिले थे इनके अवशेष। 820 प्रश्न की बात करें 19वीं शताब्दी के विख्यात भारतीय शायर मिर्जा गालिबा ने, गालिब ने प्रमुख रूप से दो भाषाओं में इसको लिखे हैं। वे कौन कौन सी भाषाएं हैं? तो बात करें यहाँ पे जो सी ऑप्शन सही होगा ये सही होगा पर्शियन और उर्दू, सी विकल्प सही हो रहा है। 821 प्रश्न है कि भारत की प्रथम हिंदी साहित्यिक पत्रिका जो है इसकी स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो बात करें भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा किया गया था। अगर आप लोग हिंदी साहित्य का अध्ययन अच्छे तरीका से किए होंगे तो जरूर आप लोग को इसको इसके बारे में अच्छे तरीका से पता जरूर होगा। 822 प्रश्न है कि दक्षिण अफ्रीका में किम्बरले किसके लिए प्रसिद्ध है? किम्बरले किसके लिए प्रसिद्ध है दक्षिण अफ्रीका में? तो यहाँ पे देखिए तो बी ऑप्शन देखिए दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें, थोड़ा सा खांसी आ गया दोस्तों, तो सोने की खान के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध हो जाएगा? दक्षिण अफ्रीका में किम्बरले है, ये सोने की खान के लिए प्रसिद्ध है। 823 प्रश्न है कि भारतीय पाम सिविट, पाम सिविट ये क्या है? पाम सिविट का है ये क्या चीज है? तो ये बात करें एक मांसभक्षी जानवर है। पाम सिविट क्या है? तो एक मांसभक्षी जानवर हो जाएगा। ठीक है, अगला अगला प्रश्न देखिए, बात करें 824 प्रश्न है कि निम्नलिखित में से इन मेमोरियम ये किसकी कृति है, किसके द्वारा रचा गया है? तो यहाँ पे बात करें ए टेंशन के द्वारा रचा गया है इस चीज को। ए विकल्प यहाँ पे सी विकल्प सही हो रहा है। इन मेमोरियम किसकी कृति है? तो ए टेन ए टेनिसन का हो जाएगा। अगर 825 प्रश्नों की बात करें क्रिकेट की गेंद की परिधि क्या होती है, तो क्रिकेट की गेंद गेंद की परिधि 22.4 से लेकर 22.9 होती है। यहाँ पे देख लीजिएगा कोई कोई विकल्प में ऐसा नहीं देता है, लगभग में अगर मिल जाता है तभी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाता है, तो ध्यान में आप लोग इसे जरूर रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न बात करें 826 नंबर प्रश्न को कि प्रत्येक वर्ष 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, जो निम्नलिखित में से ये किसके जन्म दिवस पर राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है? तो स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस जन्म दिवस पर यह जो प्रत्येक वर्ष 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। अगर 827 प्रश्न की बात करें टी टी ट्री माफ कीजिएगा दोस्तों डिट्रायट संयुक्त राष्ट्र अमेरिका किस प्रकार के उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो ये किसके लिए प्रसिद्ध हो जाएगा? तो ऑटोमोबाइल के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? तो ऑटोमोबाइल के लिए प्रसिद्ध है। अगर 828 प्रश्न की बात करें किसी आबादी में जीनों की कुल योग को क्या कहते हैं, तो किसी भी आबादी में जीनों के कुल योग को जीनोम कहा जाता है। ये विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। और 829 प्रश्न एक निम्न में से बुद्ध का समकालीन कौन थे? तो बुद्ध के समकालीन यहाँ पे बात करें कंफ्यूशियस, बी विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। 830 प्रश्न देखिए, 830 नंबर जो दोस्तों प्रश्न है कि विश्व में सबसे पहले परिवार नियोजन को सरकारी स्तर पर अपनाने वाला देश का क्या नाम हो जाएगा? तो अपनाने वाला उस देश का नाम हो जाएगा चीन हो जाएगा। बी विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। तो दोस्तों आज की क्लास में हम लोग 830 प्रश्न किए, कैसा लगा आप लोग को ये क्लास आज की जरूर कॉमेंट करके बताइएगा, जितना हो सके आप लोग इसे शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही धमाकेदार प्रश्नों के साथ, तब तक आप लोग इस चैनल पर बने रहिएगा। Thank you.